lagu udhyog भारती का एक दिवसीय सम्मेलन 11 मई को रेवाड़ी में संपन्न हो गया। कार्यक्रम की खास बात यह रही कि lagu udhyog भारती की रेवाड़ी इकाई का भी इस अवसर पर गठन कर दिया गया। lagu udhyog भारती के इस कार्यक्रम में संगठन के राष्ट्रीय मंत्री प्रकाश चंद्र जहां बतौर मुख्य वक्ता के रूप में शामिल थे, वहीं संगठन के मुख्य संरक्षक हुए RSS के प्रांत संचालक PAWANJINDAL बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। इस दौरान वक्ताओं ने भारत के अतीत से जुड़े गौरवशाली इतिहास को याद किया, वहीं वर्तमान की चुनौतियों पर भी चिंतन मनन किया। एनजेपी ने इस अवसर पर PAWANJINDAL से विस्तार से बात की। अहम बात यह है कि देश की तेजी से बढ़ती जनसंख्या को जिंदल कोई समस्या नहीं मान रहे हैं। जिंदल की माने तो हम दो हम दो के बाद शुरू हुआ हम दो हम एक का नारा अच्छी बात नहीं है। आइए जिंदल साहब से ही सुनते हैं lagu udhyog भारती की भूमिका और इससे जुड़े अन्य सवाल। नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं शैली शर्मा और आप देख रहे हैं NJP haryana. तो आज हमारे साथ है PAWANJINDAL जी। आज हम इनसे जानेंगे कि lagu udhyog के बारे में किस प्रकार से ये कार्य कर रहा है और इसका देश पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, क्या ये विकास में सहायक है या नहीं। तो जिंदल जी, आप मुझे बताइए कि lagu udhyog जो हमारी ये lagu udhyog भारती श्रृंखला है, तो ये किस प्रकार देश के विकास में सहायक है?
देखिए, आज अगर हजारों वर्ष पूर्व भी सोचें, जब ये देश अभी सात आठ सौ वर्ष गुलामी के कालखंड से बीता, उससे पूर्व के इतिहास को अगर देखेंगे तो भारत का, भारत की जीडीपी में उद्योग का चौबीस परसेंट हिस्सा था और निर्यात में भी एक बहुत बड़ा पच्चीस परसेंट का हिस्सा निर्यात में था। एक समय था जब भारत अभी बहुत सारे टुकड़े बांग्लादेश, पाकिस्तान ये हमारे में से निकल गए। एक समय था जब बांग्लादेश उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व हमारे देश का हिस्सा होता था तो ढाका की मलमल मशहूर होती थी और कहते थे एक पूरा थान मलमल का और एक माचिस की डिब्बी में आता था। जब हमारे देश का उद्योगपति, lagu उद्योगपति, कुटीर उद्योग का व्यक्ति जो इस मलमल को तैयार करता था, जब वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसको बेचने जाता था तो एक तराजू में उस समय हम पैसे से अपना कपड़ा नहीं बेचते थे। तराजू के एक पलड़े में हम अपना उस मलमल का थान रखते थे तो विदेशी व्यक्ति जो खरीदार है वो दूसरे पलड़े में सोना रखता था। ये भारत का महत्व था, भारत के उद्योग का महत्व था। तो भारत का उद्योग हमेशा ऊंचाइयों पर रहा। बीच, बीच में एक गुलामी का कालखंड आया जिसके कारण अनेक प्रकार के संकट आए, परंतु अभी देश की आज़ादी के पचहत्तर वर्ष बीत गए। अभी देश ने करवट ली है, बीच में कई प्रकार की समस्या आई, कई प्रकार के युद्ध हुए। अब उन सबसे मुक्त होकर आज अगर देखें पिछले आठ दस साल के अंतराल में हम महसूस करेंगे भारत के जो वर्तमान प्रधानमंत्री है, एक समय था कि दुनिया का सबसे बड़ा देश अमेरिका, वो उनको वीज़ा देने से इनकार करता था। आज वहाँ का राष्ट्राध्यक्ष अभी कुछ दिन बाद भी वो लालायत है कि मैं रेड कारपेट बिछाकर भारत के प्रधानमंत्री का स्वागत कैसे करूँ। आज भारत की ताकत है, भारत के कृषि और उद्योग की ताकत है। भारत भले ही दुनिया का जनसंख्या के मुताबिक सबसे बड़ा देश है, परंतु मैं दूसरा भी कहूँगा, चाइना बड़ा देश था जनसंख्या में, पर चाइना बूढ़ों का देश है। चाइना में कोई भी जो एवरेज आयु है वो साठ साल से ऊपर है। लगभग भारत के साठ प्रतिशत से अधिक आबादी वो लगभग तीस साल से नीचे है। तो भारत युवाओं का देश है, भारत उद्यमियों का देश है, भारत का व्यक्ति लेबोरियस है, मेहनत कश है, ईमानदारी से काम करने वाला है। भारत का जो नागरिक है, भारत की जो सोच है वो मानवता की सोच है। मानवता, मानव आगे कैसे बढ़े, हमारे पुराने बुजुर्गों का भारत के प्रति जब एक भारत जब व्यापार करेगा उसका प्रॉफिट कैसा होगा, तो आना रुपया मे, मेरे भाई यानी सोलह आने का रुपया था, एक आना प्रति रुपया हमारा प्रॉफिट रहेगा। दुनिया को लूटने की दृष्टि नहीं, हम कहते हैं वसुधैव कुटुंबकम, विश्व एक परिवार है। दुनिया के लोग जब देखते हैं विश्व को, ये व्यापार की नाते से देखते हैं, उनको लगता है अभी ये देश अफ्रीकन देश हैं, अभी अंडर डेवलप्ड हैं, ये लूटने वाले पड़े हैं, उनको लूट दिखती है। हम कहते हैं इनका विकास होना बाकी है, हम क्या कर सकते हैं इनके लिए। भारत मानवता का देश है, उसका एक उदाहरण अभी आप रिसेंट सुनेंगे, आपके ध्यान में आया होगा। हमारा टर्की में एक भूकंप आया, बहुत बड़ा विनाश हुआ, बहुत बड़ी बिल्डिंगें गिरी, बहुत बड़े लोग नरसंहार हुआ, लोग मारे गए। भारत के टर्की से बहुत अच्छे संबंध नहीं थे, परंतु सबसे पहला मानवता के नाते भारत का वहाँ की दवाइयों के लिए पहला शिप भारत का टर्की में पहुँचा। मानवता की ये एक जीती जागती और ताज़ा उदाहरण है। इसलिए भारत का व्यक्ति कोऑपरेटिव, मेहनती और अपने सब कामों को ईमानदारी से करने वाला है। तो निश्चित रूप में इससे लगता है जिस प्रकार से भारत आगे बढ़ रहा है, ये विश्व को रास्ता दिखाने वाला देश, ये विश्व का गुरु और दुनिया का मार्गदर्शन करने वाला एक देश बनेगा। इतना ही मैं कहकर अपनी बात को।
अपने संगठन की हरियाणा में क्या स्थिति है? क्या इसकी इकाइयाँ सभी राज्यों में स्थित है?
देखिए, lagu udhyog भारती राज्यों में तो सब में है, अपने प्रदेश में भी बहुत इकाइयाँ हैं। अभी हमारी जो प्रदेश इकाई है वो बहुत सशक्त इकाई है, उसके कार्यकर्ता जुझारू हैं, नई टीम बनी है।
और नई टीम बढ़ने के बाद मुझे लगता है आज पूरे प्रदेश के लगभग सब ज़िले, एक आध जिला है जो रिसेंट आने वाले पाँच दस दिन में उनकी तिथियां तय हो चुकी हैं, उनमें भी शाखाएं होंगी और अब इनकी शाखाओं की मेंबरशिप सदस्यता की संख्या ये निश्चित रूप में बढ़ेगी और उद्योग की समस्याओं को लेकर उद्योग को जागृत करते हुए समाज और सरकार के सामने उद्योग की समस्या ले जाकर उनको हल करने का प्रयत्न ये करेगा, क्योंकि ये संगठन राष्ट्रव्यापी है, एकमात्र संगठन उद्योग क्षेत्र में जो राष्ट्रीय स्तर पर, जो एक कस्बे से लेकर जिला, प्रांत और राष्ट्रीय स्तर पर अपनी समस्या को ले सकता है और ये व्यवस्थित रूप में संगठन खड़ा है, ये सब प्रदेशों में है। धन्यवाद।
एमएसएमई से अर्थ भारतीय अर्थव्यवस्था में कितना योगदान है?
देखिए, वर्तमान ये योगदान तो गति से बढ़ रहा है, ये बदलता रहता है, तो मैं परंतु आने वाले समय में, क्योंकि पीछे दो तीन साल का जो कालखंड रहा, कोरोना का कालखंड रहा, उसमें सारे उद्योगों की स्थिति गड़बड़ थी, परंतु मुझे लगता है एक मेजर योगदान दोनों में, ये पर कैपिटा इनकम में भी और जीडीपी में भी और रोजगार देने के लिए एम्प्लॉयमेंट में मेरे को लगता है सबसे बड़ा योगदान लघु उद्योग का होगा।
मोदी जी की सरकार के आने के बाद इसमें कितना बढ़ावा है, बढ़ावा हुआ है और आप क्या इससे संतुष्ट हैं?
देखिए, सरकारें आती जाती रहती हैं, मोदी जी हो कोई भी हो, सरकारों
नहीं, इन्होंने इन पे लघु उद्योगों पर बल दिया है, तो आप इससे संतुष्ट हैं कि इनमें बढ़ावा हुआ है?
देखिए, बढ़ावा तो कोई भी चीज़ होने में कुछ समय लगता है। अभी उन्होंने ये प्रारंभ किया है कि लघु उद्योग बढ़ने चाहिए और लघु, जैसे उन्होंने कहा कि सेल्फ हेल्प, इस तरह के ग्रुप बनाना, आगे बढ़ना, लोकल वोकल, ये सारे काम दिए हैं और समाज को भी अपील की है कि स्वदेशी अपनाओ। जब देश का हर नागरिक स्वदेशी खरीदेगा तो फिर चाइना का सामान नहीं आएगा, फिर भारत का सामान की मांग होगी तो भारत का छोटा उद्योग बढ़ेगा, तो निश्चित रूप में लोगों को रोजगार मिलेगा और लोग साधन संपन्न होंगे, खुशहाल होंगे।
स्थानीय उद्योगों में स्थानीय युवकों का होना उचित माना जाता है, लेकिन अक्सर देखा जाता है कि बाहर से लोग काम करने आते हैं, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बाहर से कहीं नहीं आते, बाहर बाहर क्या कहते हैं, बाहर कोई देखिए देखिए मैं ही कहता, स्थानीय कोई है नहीं।
नहीं, स्थानीय लोग कम नजर आते हैं।
हरियाणा एक साधन संपन्न प्रदेश है। मैं रोज बोलता हूँ कि मेरे को ये लोग चाहिए, कोई लोग मिलते नहीं, तो ये आ रहे हैं ऐसा नहीं, हमें तो संकट है वो कम आ रहे हैं। हमारा लोकल लेबर क्लास व्यक्ति है ही नहीं। आज दिक्कत क्या है, आज पूरे देश और बड़े बुद्धिजीवी लोगों की चिंता है कि जनसंख्या कंट्रोल करो, पर जनसंख्या कंट्रोल में कभी हम बोलते थे दो या तीन बच्चे होते हैं घर में अच्छे, फिर हमने बोला हम दो हमारे दो, अब बोलते हैं एक ही काफ़ी और से माफ़ी। तो मजदूरी करने के लिए, ट्रक लोड करने के लिए, मिलिट्री में भर्ती होने के लिए कौन जाएगा? आज हमारे पास मैन पावर ही नहीं। तो हमें सोचना पड़ेगा, हम 500 करोड़ जनता को भी खिला सकते हैं। जो लोग साधन संपन्न हैं उनको इन नियमों में नहीं जाना चाहिए। उनको जो आगे लोगों को रोजगार दे सकते हैं उनको अपनी यह लिमिट नहीं लगानी चाहिए। तो आज हमें उपयुक्त लोग नहीं मिल रहे। हम तो प्रार्थना करते हैं, हाथ जोड़ते हैं, दूसरे प्रदेशों से लोगों को बुलाते हैं। अपने प्रदेश में उस तरह की बेरोजगारी नहीं है।
ठीक है, धन्यवाद सर।
धन्यवाद।